आज हम फिर आप लोगों के सामने UPSC, BPSC, PCS या फिर Bihar daroga खास करके और बीपीएससी को ध्यान में रख करके यह सेट को बनाया गया है और इस सेट को लेकर के फिर से हम आप लोगों के सामने आ चुके हैं। तो दोस्तों, देर न करते हुए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और जितना हो सके शेयर करें। हम आगे की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं पहला नंबर क्वेश्चन क्या है। पहला नंबर क्वेश्चन कहता है कि चुनाव के समय किसी चुनाव क्षेत्र में चुनाव प्रचार कब बंद करना होता है। जो चुनाव होता है तो चुनाव के क्षेत्र समय चुनाव क्षेत्र में जो प्रचार प्रसार होता है उसको कब बंद करना होता है, तो इसको आप याद रखेंगे कि यह जो है मतदान प्रारंभ होने के 48 घंटे पहले होता है। तो मतदान से पहले ही यह सब फिक्स हो जाता है कि मतदान कब होगा, उसका काउंटिंग कब होगा, फिर रिजल्ट कब होगा, ये सब के बारे में पहले ही फिक्स कर दिया जाता है समय। अब जब वोटिंग का जो समय फिक्स किया गया उस समय से 48 घंटे पहले जो है मतदाता मतदान जो है प्रारंभ होने से 48 घंटे पहले यह जो प्रचार प्रसार है उसको बंद कर दिया जाता है। तो अब हम नेक्स्ट ध्यान में यहाँ एक और चीज़ याद रखिएगा दोस्तों, मतदान से पहले जो है यह आचार संहिता यहाँ लागू हो चुका होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन दूसरा नंबर में देखते हैं, लोकसभा के अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे प्रस्तुत करते हैं। जब लोकसभा के अध्यक्ष की बात करें तो यह जो है अपना त्यागपत्र लोकसभा के उपाध्यक्ष को, यह अध्यक्ष जो है उपाध्यक्ष को सौंपती है, जबकि उपाध्यक्ष जो है अपना त्यागपत्र अध्यक्ष को सौंपती है। तो इन चीज़ों को याद रखिएगा कि लोकसभा के अध्यक्ष जो है अपना त्यागपत्र लोकसभा के उपाध्यक्ष को और लोकसभा का उपाध्यक्ष जो है अपना त्यागपत्र अध्यक्ष को। जबकि राष्ट्रपति के बारे में आप लोगों को बता दें कि राष्ट्रपति जो है यह जो है उपराष्ट्रपति को अपना उपराष्ट्रपति को सौंपती है, जबकि उपराष्ट्रपति जो है राष्ट्रपति को सौंपती है। तो इन दोनों को याद रखिएगा, जिस तरह से राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति है उसी तरह से लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष में होता है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और हम देखते हैं तीसरा नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में इन विषयों पर नियम बनाना संसद का एकमात्र अधिकार है। सबसे पहले आप लोगों को बता दें यहाँ तीन तरह की सूची पाई जाती है, संघीय सूची, समवर्ती सूची और राज्य सूची। जब संघीय सूची की बात हो तो उस पे कानून बनाने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ संसद को है, जबकि समवर्ती सूची में दोनों को अधिकार प्राप्त है, केंद्र सरकार को और राज्य सरकार को। कहने का मतलब संसद और यहाँ जो राज्य स्तर पे विधानमंडल होता है तो इन दोनों को अधिकार प्राप्त है। फिर राज्य सूची की जब बात करते हैं तो राज्य सूची पे राज्य स्तर, राज्य सूची पे राज्य सरकार को प्राप्त होता है अधिकार। तो इनमें से क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि नियम बनाना संसद का एकमात्र अधिकार है। जब संसद का एकमात्र अधिकार की बात करें तो हम आप लोगों को बताएं कि संघीय सूची ऐसा सूची है जिसपे सेंट्रल गवर्नमेंट ही कानून बना सकती है। अब देखिए चौथा नंबर पे जब बात करते हैं, भारत के राष्ट्रपति को कौन सा अधिकार प्राप्त नहीं है। अब देखिए क्षमादान करने की शक्ति तो इसको अनुच्छेद बहत्तर के तहत प्राप्त है। अब आपातकाल की घोषणा करे, आपातकाल के बारे में आप लोगों को बता ही चुके हैं, अगर आप पिछले वाले वीडियो नहीं देखे हैं तो आप जा कर के वहाँ देख सकते हैं कि अनुच्छेद तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ के तहत जो है राष्ट्रपति जो है आपातकाल लागू कर सकता है देश में। और उसके बाद अध्यादेश भी ये राष्ट्रपति का अपना यह अधिकार होता है कि किसी भी कारणवश अगर जो है संसद नहीं चल रही है तो उस स्थिति में इमरजेंसी में अगर कोई कानून लाना होता है तो राष्ट्रपति को यह अधिकार प्राप्त है कि वह अध्यादेश जारी कर सकता है। अब नेक्स्ट जब बात करते हैं सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने की प्रक्रिया, तो आपको पता ही होगा कैग के बारे में। तो कैग से क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है, कैग को कैसे हटाया जा सकता है, तो इसका आंसर होता है कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने की प्रक्रिया के जैसा ही कैग को भी हटाने का प्रक्रिया होता है। तो इन दोनों को याद रखिएगा। इसमें होता क्या है कि संसद में या अगर किसी भी कदाचार में या फिर कानून का उल्लंघन कर रहा है तो उस स्थिति में इसके खिलाफ जो है प्रस्ताव दिया जाता है और वह प्रस्ताव जो है अगर पूर्ण रूप से पूर्ण बहुमत से पारित हो जाता है तो राष्ट्रपति इसको हटा देते हैं। तो इन चीज़ों को आप याद रखिएगा। नेक्स्ट हम चलते हैं, संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का एक ही बार प्रयोग हुआ है और वह है संविधान में अनुच्छेद चौहत्तर जो है यह यह बताता है कि संसद लोकसभा में जो है एक मतलब प्रधानमंत्री जो है अनुच्छेद चौहत्तर के तहत मंत्रिमंडल का गठन करेगा। मतलब राष्ट्रपति के कहे अनुसार मंत्रिमंडल का गठन करेगा। वास्तविक तो कुछ और है जो कि आप लोग देखते होंगे कि जो कहने का मतलब ज़्यादा सीट लेकर के बहुमत दल का है वो उसका नेता प्रधानमंत्री चुने जाते हैं। तो ये सब कानूनी प्रक्रिया है, तो इसको आप ध्यान में रखेंगे कि अनुच्छेद चौहत्तर ही बताता है कि राष्ट्रपति के कहने पर, कहने का मतलब प्रधानमंत्री के सिफारिश पर राष्ट्रपति के द्वारा मंत्रिमंडल का गठन होता है अनुच्छेद चौहत्तर के तहत। और अनुच्छेद चौहत्तर में ही मंत्रिमंडल शब्द का या फिर मंत्रिपरिषद शब्द का एक बार उल्लेख किया गया है। अब हम नेक्स्ट चलते हैं और देखते हैं छठा नंबर क्वेश्चन।
अब देखिए दोस्तों, छठा नंबर क्वेश्चन बोल रहा है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गरम दल और नरम दल में सबसे अच्छा संबंध किस समझौते में बना? तो यहाँ याद रखिएगा कि सबसे पहले जब संबंध अच्छा का बात कर रहा है तो ऐसा भी होगा कभी न कभी बिछड़ा होगा। तो आपको बता दें कि 1907 ईस्वी में 1907 ईस्वी में ये सूरत अधिवेशन हुआ था। सूरत अधिवेशन में 1907 ईस्वी में क्या हुआ था कि इन दोनों के बीच मतलब कांग्रेस में जो है फूट पड़ गया था, जिसमें गरम दल और नरम दल दो दल बट चुके थे। अगर आपसे पूछे कि ये कांग्रेस का विभाजन गरम दल और नरम दल में कब हुआ, तो 1907 के सूरत अधिवेशन में। फिर जब हम नौ साल की बात देखते हैं तो 1916 ईस्वी में 1916 ईस्वी में लखनऊ समझौता के तहत क्या हो गया था, इन दोनों के बीच संबंध अच्छा हो गया था। अब हम नेक्स्ट चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी भारत की सबसे पहली विद्युत ट्रेन है? भारत की सबसे पहली विद्युत ट्रेन जो है दक्कन की रानी है। दक्कन की रानी भारत में सबसे पहली विद्युत ट्रेन है। इसका जब हम बात करते हैं तो ये 1930 ईस्वी में जो है प्रारंभ किया गया था। अब भारत में जब रेल का बात करें तो अठारह सौ तिरपन ईस्वी आप लोग याद रखिएगा, अठारह सौ तिरपन ईस्वी भारत में रेलवे का जो है अठारह सौ तिरपन ईस्वी में भारत में रेल चला था। अब देखिए नेक्स्ट हम चलते हैं, लोकसभा में किस विधेयक को धन विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित है? लोकसभा में कोई भी विधेयक जो है धन विधेयक है अथवा नहीं है, इसको जो है लोकसभा का अध्यक्ष प्रमाणित करता है। लोकसभा का अध्यक्ष ही इसको प्रमाणित करता है। अब देखिए भूदान आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? भूदान आंदोलन जो है विनोबा भावे के द्वारा प्रारंभ किया गया था। ध्वनि तरंगों की गूंज के लिए कौन सा कारण जिम्मेदार होता है? यह परावर्तन के कारण ध्वनि तरंगें गूंज करती है। इसमें एक क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है कि इको जो है, इको के लिए न्यूनतम दूरी क्या होना चाहिए? तो यह सत्रह मीटर का दूरी पे जो है इको सत्रह मीटर, ये ध्यान दीजिएगा सत्रह मीटर, अगर इससे थोड़ा सा आगे पीछे रहे तो वो मेंशन नहीं करना है आपको, सत्रह मीटर नॉर्मल याद रखना है। इस दूरी पे जो है इको होने लगता है। पूंजीगत लाभ का संबंध किस सामान से है? जब हम पूंजीगत लाभ की बात करते हैं तो यह जो है पूंजीगत बिक्री से संबंधित है। अब पूंजीगत बिक्री जो है सामान पे निर्भर करता है, जो सामान के और अधिक उत्पादन में सहायक होते हैं उसको हम कहते हैं पूंजीगत लाभ। तो इसको याद रखिएगा, पूंजीगत लाभ जो है वो सामान के और अधिक उत्पादन में सहायक होते हैं।
अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जोड़ पर यूरिक एसिड के स्टॉलों का एकत्र हो जाना कारण है गठिया का। गठिया का जोड़ पे जब हम जब हम सॉरी जोड़ पे जब यूरिक एसिड इकट्ठा हो जाता है तो वहाँ क्या होता है कि दर्द होने लगता है, तो उसी रोग को गठिया रोग कहते हैं। कांच जो है अतिशीतित द्रव होता है। आपको बता दें कांच में वो सारा गुण पाया जाता है जो एक द्रव का गुण पाया जाता है। आप अक्सर देखे होंगे कि अगर कांच बहुत दिनों से खड़ी है, जैसे शीशे की गिलास को आप देखते होंगे जो चाय पीते हैं उसको आप देखिएगा, गौर कीजिएगा, वो धीरे धीरे क्या होता है कि उसका पेंदी मोटा होता जाता है। उसका कारण यह है कि वो जो है पी मतलब नीचे की तरफ नीचे की तरफ खिसकते जाता है। द्रव का जो गुण होता है वो उसमें दिखता है, इसीलिए इसको अति अति शीतल अति शीतित द्रव बोलते हैं। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बिहार में पेट्रोल मिलने की संभावना कहाँ है? तो रक्सौल, किशनगंज और बेतिया, ये जो डिस्ट्रिक्ट हैं इनमें पेट्रोल मिलने की संभावना है। अब देखिए दोस्तों, दूरदृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति की कठिनाई होती है। दूर दृष्टि से पीड़ित जो है, जैसे देखिए ये एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, जब दूरदृष्टि दोष हो तो आप इतना याद रखिएगा उसको दूर का वस्तु क्लियर दिखेगा। कहने का मतलब नज़दीक की वस्तु देखने में उसे कठिनाई महसूस होगी। अगर निकट दृष्टि दोष हो तो उसको दूर की वस्तु देखने में कठिनाई होगी। कहने का मतलब दूर दृष्टि दोष में नज़दीक की वस्तु जो है स्पष्ट दिखाई देने में वो असमर्थ होता है, मतलब नज़दीक की वस्तु जो है वो स्पष्ट रूप से नहीं देख सकता है, तो इसको याद रखिएगा। और यहाँ याद रखना ये है कि जब दूरदृष्टि होती है तो दूरदृष्टि दोष में क्या होता है कि लेंस से काफ़ी दूर, लेंस से काफ़ी दूर वस्तु का प्रतिबिंब बनने लगता है। तो इस स्थिति में क्या होगा कि निकट का वस्तु अगर है उसका दूर बन जाता है, क्या होना चाहिए कि रेटिना पे बनना चाहिए, रेटिना पे न बनकर उससे पीछे बनने लगती है, तो उस स्थिति में क्या होगा, उसको दृष्टि दोष हो जाता है। इस स्थिति में जब हम उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं, उत्तल लेंस का प्रयोग से क्या होता है कि उसको फिक्स कर दिया जाता है, जो पीछे यहाँ बन रही थी प्रतिबिंब वो अब रेटिना पे फिर से बनने लगती है और हमको वस्तु क्लियर रूप से दिखने लगता है। तो याद रखना है दूर दृष्टि दोष में उत्तल लेंस, दूर दूर देखिए द उ है, कहने का मतलब दूर दृष्टि दोष में उत्तल लेंस, इसको याद रखना है। अब निकट दृष्टि दोष की जब बात करते हैं तो निकट दृष्टि दोष में क्या होता है, रेटिना से पहले इमेज बनने लगता है और हमें दूर की वस्तु दिखाई नहीं देने लगती है। इस स्थिति में हम जो है अवतल लेंस का प्रयोग करके इस दृष्टि दोष को हटा सकते हैं। तो लेंस का यहाँ याद रखिएगा, इसका क्षमता मापते हैं डायोप्टर से।
अब देखिए सोलह नंबर क्वेश्चन बोल रहा है, पौधों के जड़ों के मार्ग में पानी पहुंचने का कारण है। तो यह जो है केशिकत्व के कारण, कैपिलरी आप लोग जानते होंगे, कैपिलरी के कारण, केशिकत्व के कारण क्या होता है, पौधों के जड़ों के मार्ग में पानी पहुंचता है। अगर पूछ दे किसके माध्यम से पहुंचता है, तो जाइलम, जाइलम को जो है यह एक तरह से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, रक्त में श्वेत कणों का मुख्य प्रयोजन क्या है? श्वेत कण के बारे में हम लोग जानते हैं, यह जो है ल्यूकोसाइट भी कहलाता है, और यह जो है संक्रमण से संघर्ष करना इसका काम है। संक्रमण जो भी होता है उसको दूर करता है, कहने का मतलब उससे लड़ता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता इसमें होता है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ एक चीज़ याद रखिएगा, ये जो ऑक्सीजन ले जाना है यह काम है आरबीसी का। मगध के किस प्रारंभिक शासक ने राज्यारोहण के लिए अपने पिता की हत्या की? सबसे पहले आप लोगों को बता दें कि यह जो अजातशत्रु है यह अपने पिता बिंदुसार, सॉरी सॉरी बिंबिसार, यह बिंबिसार जो है यहाँ याद रखिएगा, यह बिंबिसार हर्यक वंश के संस्थापक थे। हर्यंक वंश के संस्थापक बिंबिसार। अब देखिए हर्यंक वंश के संस्थापक बिंबिसार, इनका पुत्र अजातशत्रु। तो बिंबिसार का पुत्र जो अजातशत्रु है यह अपने पिता की हत्या किया था। अब इसके बाद क्या हुआ, अजातशत्रु का हत्या उदयन कर दिया। तो इसको याद रखिएगा, किस प्रारंभिक शासक, प्रारंभिक शासक पूछ रहा है तो अजातशत्रु प्रारंभिक शासक। उदयन जो है अजातशत्रु की हत्या करके यह जब गद्दी पे आया तो इन्होंने पाटलिपुत्र नगर बसाया। पाटलिपुत्र जो है अभी जो पटना है इसको बसाने वाला कौन थे, उदयन। नेक्स्ट क्वेश्चन उन्नीस नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, बागमती नदी बिहार में किस स्थान पर गंगा में मिलती है? तो ये मुंगेर के उत्तर में जो है, बिहार से, बिहार में मुंगेर के उत्तर में गंगा नदी से मिल जाती है बागमती नदी। यह बागमती नदी वास्तव में नेपाल से होकर के आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बीसवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं, भारत की स्वतंत्रता के बाद बिहार के प्रथम राज्यपाल थे। भारत की स्वतंत्रता के बाद बिहार का प्रथम राज्यपाल जयराम दास दौलतराम, जयराम दास दौलतराम। तो दोस्तों इसके साथ ही हमारा यह सेट खत्म होता है। आप अगर हमारे पिछले वाले सेट नहीं देखे हैं तो आप जा कर के देख सकते हैं। हमारा कोशिश यही रहता है कि आप लोगों को डायग्राम अथवा मैप के माध्यम से जितना सरल में हो सके समझा दें। तो दोस्तों थैंक यू.